हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा के 30 किलोमीटर दूर ज्वाला देवी का प्रसिद्ध मंदिर, ज्वाला मंदिर को जोता वाली माँ का मंदिर और नगरकोट भी कहा जाता है। यह मंदिर माता के अन्य मंदिरों की तुलना में अनोखा है क्योंकि यहाँ पर किसी मूर्ति की पूजा नहीं, बल्कि पृथ्वी के गर्भ से निकल रही नौ ज्वालाओं की पूजा होती है। ज्वालामुखी मंदिर को खोजने का श्रेय पांडवों को जाता है। इनकी गिनती माता के प्रमुख शक्तिपीठों में होती है। ऐसी मान्यता है कि यह देवी सती की जीव गिरी थी। यह मंदिर अन्य मंदिरों की तुलना में अनोखा है क्योंकि यहाँ पे किसी मूर्ति की पूजा नहीं, बल्कि पृथ्वी के गर्भ से निकल रही नौ ज्वालाओं, नौ ज्योत की पूजा होती है। यहाँ पर आपकी मेन ज्योत है जो कि बिना किसी बत्ती और बिना किसी तेल के जलती हुई पृथ्वी के अंदर से प्रज्वलित होगी। इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये हमारी मेन ज्योत है जो आपकी ज्वालामुखी मंदिर का मेन द्वार है वहाँ पर। उसी तरीके से यहाँ पर एक जल जल का कुंड पाया, जल का कुंड है जिसमें दो ज्वालाएं और जलती हुई प्रज्वलित होती हैं, जो कि एक बहुत ही शुद्ध कुंड माना जाता है। इसके जल को लोग अपने घर ले जाते हैं, अपने घर में छिड़कते हैं ताकि उनके सारी की सारी नकारात्मक जो भी है सब के सब दूर हो जाए। उसी तरीके से यहाँ पर पृथ्वी के गर्भ से नौ अलग अलग जगह पे अलग अलग ज्योति निकलती हुई दिखाई देती हैं, जिसके ऊपर यह मंदिर बना हुआ है। यहाँ नौ ज्योतियों को महाकाली, अन्नपूर्णा, चंडी, हिंगलाज, विंध्यवासिनी, महालक्ष्मी, सरस्वती, अंबिका, अंजी देवी के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि मंदिर में होने वाले चमत्कारों को सुन अकबर सेना सहित यहाँ आया था। अकबर ने ज्योति को बुझाने के लिए नहर का निर्माण कराया। सेना से पानी डलवाना शुरू कर दिया। नहर के पानी से मां की ज्योतियां नहीं बुझी। इसके बाद अकबर ने मां से माफी मांगी, पूजा कर सोने का सवा मन का छत्र यहाँ चढ़ाया। माता ने उसका माता ने उसका छत्र स्वीकार नहीं किया है तो यह छत्र खंडित हो चुका है। तो इस प्रकार से इस छत इस छत्र में बहुत तरीके के छेद हो चुके हैं और ये किसी अन्य धातु में परिणत हो गया है, जो इस प्रकार से दिखता है, जो कि अभी तक माता के मंदिर में यहाँ पे स्थित है, जिसकी भी पूजा की जाती है और इस पर तिलक चढ़ाया जाता है। तो ये अकबर का छत्र है। इस मंदिर पर स्थित एक मौलसरी का प्राचीन वृक्ष है, जहाँ पे आप मान्यता मन, मन्नत मांग सकते हैं, धागा बांध सकते हैं, चूड़ियाँ पहना सकते हैं। कोई भी आपकी मन्नत हो इस वृक्ष पे आइए, इस पे धागा बांधिए, चूड़ियाँ पहनाइए। और मौलसरी का वृक्ष है जो कि बहुत ही प्राचीन वृक्ष है और यहाँ पे आप माता रानी के दर्शन कीजिए। तो गाइस, जब भी आप हिमाचल प्रदेश आएँ, ज्वालामुखी मंदिर पे जरूर आएँ। जो भी आपकी मन्नत है उसको मांगिए, उसको पूरा कीजिए और नौ ज्वालाओं नौ ज्योति के दर्शन कीजिए। अकबर का जो छत्र चढ़ाया हुआ था, जो माता रानी ने स्वीकार नहीं किया था, उसे खंडित कर दिया है। वो किस धातु में परिणत हो गया है वो अभी तक पता नहीं चला है। उस उसके दर्शन कीजिए, नौ ज्योतियों के दर्शन कीजिए और बहुत ही आनंद मिलता है यहाँ पे आके। बहुत ही ज़्यादा भीड़ रहती है हमेशा। तो आइए, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको चैनल पसंद है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। कोई भी भक्तजन यहाँ पे जाना चाहता है तो इस तरीके से आप यहाँ पे दर्शन कर सकता है। जय ज्वाला माता की।